Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और झटपट बनने वाला चटपटा सा नाश्ता। ये नाश्ता खाने में जितना मज़ेदार है, साथ ही साथ ये उतना हेल्दी भी है। स्पेशली बच्चों को ये बहुत पसंद आता है। आप इसे फटाफट बना सकते हैं। तो चलिए नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, नाश्ता बनाने के लिए लिया है मैंने एक कप बारीक वाला सूजी, जिसे रवा भी कहते हैं। तो बेसिकली आपको रवा लेना है, मोटी सूजी का इस्तेमाल नहीं करना है। उसके बाद बारीक कटी हुई सब्जियां मैंने ली हैं यहाँ पर, जिसमें थोड़ा सा गाजर है, थोड़ी सी हरी मिर्ची भी मैंने ली है, थोड़ा सा शिमला मिर्च मैंने बारीक कट करके लिया है, थोड़ा सा टमाटर है, प्याज है। आप चाहे तो बीन्स भी यहाँ पर ले सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने लिया है यहाँ पर बारीक कट करके अदरक। तो अदरक भी डालिएगा, बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। तो जो सब्जी आपको पसंद नहीं है आप वो सब्जी स्किप कर सकते हैं, और जो भी सब्जी आपके बच्चे खाते हैं वो सब्जी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। जितनी सब्जी आप इसमें डाल रहे हैं बस ये ध्यान रखें कि सबका साइज़ सेम रखें, छोटा बड़ा ना कट करें। तो सारी सब्जियां मिलाने के बाद यहाँ पर एक कप मैंने लिया है बिल्कुल गर्म पानी। तो यहाँ पर ठंडे पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। रीज़न ये है कि अगर आप ठंडे पानी से इसे बनाएंगे तो सूजी को फूलने में टाइम लगेगा, और अगर आप गर्म पानी से इसे बनाएंगे तो फटाफट सूजी फूल जाएगी। विद इन फ्यू मिनट सूजी फूल जाएगी और आपका नाश्ता फटाफट बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर अब मैंने डाला है इसमें नमक एज़ पर टेस्ट, और डाला है यहाँ पर आधा चम्मच भुना जीरा, आधा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच chaat masala, आधा चम्मच जीरा, और ये लिया है मैंने वन फोर्थ टी स्पून garam masala. बस इतने ही मसाले डालेंगे और अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ पर इस स्टेज पर ना सूजी ऑलमोस्ट फूल जाती है। परफेक्ट तरीके से तरीके से नाश्ता बनने के लिए तैयार हो गया है। तो बस इतना ही काम आपको करना है, इसको रेस्ट कराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो instant breakfast recipe है ये, instant snacks recipe है ये, बहुत ही शानदार सा ही नाश्ता बनता है। अब बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो लास्ट में हरा धनिया भी मिला देंगे। तो ये सूजी हमारी तैयार हो गई है नाश्ता बनाने के लिए, और दो टेबलस्पून पानी बचा है। और ये लिया है मैंने अप्पे मेकर, आजकल सभी के घरों में होता है। इसकी जितनी भी कैविटीज़ है इसमें अच्छे से ऑयल लगा देंगे। और यहाँ पर इस नाश्ते में हम थोड़ा सा ऑलमोस्ट वन फोर्थ टी स्पून डालेंगे baking soda और अच्छे से मिला देंगे। उसके बाद सारी कैविटीज़ को बिल्कुल इस तरीके से भर लेंगे। तो सभी को अच्छे से भरना है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर मैंने सारी कैविटीज़ को भरने के बाद अप्पे मेकर को गैस पर रख दिया है लो टू मीडियम फ्लेम पर। एक साइड से अप्पों को सेकने में टोटल तीन मिनट लगते हैं। तो पूरा जो प्रोसेस है ना कुकिंग का, इन अप्पों को सेकने का, वो पाँच से छः मिनट होगा। बस आपको फ्लेम का ध्यान रखना है कि आपको फ्लेम लो टू मीडियम ही रखनी है और अलट पलट कर दोनों साइड से अप्पों को इस तरीके से सेकना है। यहाँ पर दो medium size के टमाटर है, तीन चार लहसुन की कली है, थोड़ा सा लिया है मैंने अदरक। इनको एकदम फाइन पेस्ट बनाकर आपको पीसना है। और ये देखिए यहाँ पर हमारे अप्पे भी बनकर तैयार हो गए, बहुत ही शानदार कलर आया है।
तो फ्रेंड्स, अप्पे तो बनकर तैयार हो गए हैं, थोड़ा सा डिफरेंट बनाएंगे आज हम, जो कि इसका टेस्ट बहुत बढ़ा देंगे। तो सबसे पहले गैस के ऊपर कढ़ाई में दो टेबलस्पून तेल डालना है, आधी चम्मच सरसों दाना, थोड़ा सा हींग, आठ दस करी पत्ते और फिर जो टमाटर पीसे थे ना वो डाल देंगे। आधा चम्मच डालेंगे सफ़ेद तिल, एक चौथाई चम्मच डालेंगे garam masala, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा नमक और वन टेबल स्पून डालनी है टमाटो ketchup या tomato sauce. और सारी चीज़ें डालने के बाद लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पका लेंगे। उसके बाद आधा नींबू का रस डालेंगे और उसके बाद ये दो अप्पे हैं ना, ये इसमें मिला देंगे और बस इसके बाद दो मिनट के लिए इस तरीके से इन्हें भूनना है लो टू मीडियम फ्लेम पर और थोड़ा सा हरा धनिया मिला देना है और गर्मा गर्म और टेस्टी सा नाश्ता बनकर हो गया तैयार, जो कि बहुत ही शानदार लगता है। तो फ्रेंड्स, I hope कि आपको ये सूजी का चटपटा नाश्ता पसंद आया होगा। आप इसे दो तरीके से सर्व कर सकते हैं। एक तो आप इसे अप्पे मेकर से निकालते ही किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। दूसरा, आप ये वाला प्रोसेस फॉलो करके इसे बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और चटपटा लगता है। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई है तो लाइक comment share ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.